हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे दो इम्पॉर्टेंट अपडेट के बारे में, जो कि सभी केंद्रीय कर्मचारी, रेलवे कर्मचारी, <coughs> पूर्व सैनिकों और सभी जो है सर्विंग डिफेंस पर्सनल के लिए है। और दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं सभी पे बैंड, यानी कि जो है पे बैंड एक से लेकर जो है अट्ठारह तक जो पे बैंड है, जिसमें कि अलग अलग सैलरीज होती हैं, उसमें जो है दोस्तों सभी को बेनिफिट मिलने वाला है। और ये जो है जनवरी 2024 से लागू हो जाएगा। इसका जो है प्रॉपर जो घोषणा है वो सरकार के द्वारा अभी फरवरी के एंड तक कर दी जाएगी। लेकिन दोस्तों, इस पे ऑलरेडी मुहर लग गई है कि जो पे बैंड एक से लेकर अठारह तक जितने भी केंद्रीय कर्मचारी हैं, उनके वेतन में उनके बहुत सारे जो ऐसे भत्ते हैं जो कि उनके सैलरी से रिलेटेड है, उसमें बढ़ोतरी होने जा रही है। दोस्तों, कोशिश करते हैं कि एक एक चीज़ जो हम बात करें वो फैक्ट्स पे हो और ऑलरेडी जिसमें जो है मीडिया में चल रहा हो, जिसके ऊपर बातचीत जहाँ पे संगठन काम कर रहे हैं, वही बात डिस्कस करते हैं दोस्तों हम लोग। तो ये जो Pay Level एक से अठारह तक का जो सैलरी पैकेज है वो क्यों बढ़ने जा रहा है और अभी किस लेवल पे है, उसके बारे में बात करेंगे। आने वाले टाइम में दोस्तों एक फरवरी जो 2024 है वो दिन भी बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि ये सब जो भी हम बात कर रहे हैं जहाँ पे जो है बहुत सारे अलाउंसेस जो मिलते हैं उसमें बढ़ोतरी होने जा रही है। और दूसरा अपडेट हम बात करेंगे जो pensioners के लिए जो इनकम टैक्स है उसके ऊपर। pensioners के जो है अगर इनकम टैक्स के जो रेंज में भी नहीं भी आ रहे हैं, कई pensioners के जो है पेंशन में कटौती की गई है। और क्या कटौती का रीज़न है और आप किस पे बैंड में आते हैं, ये आपको ज़रूर जानना चाहिए। और उसके अकॉर्डिंग आपको ये भी चेक करना चाहिए कि आपको इनकम टैक्स देना है कि नहीं देना है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे कि आ, किस स्लैब पे कितना इनकम टैक्स देना पड़ता है और इन केस हम बात भी करेंगे जिन लोगों का इनकम टैक्स नहीं भी बन रहा उन लोगों को भी कटौती हुई है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं और उसके लिए जो है किस तरीके से आप अपने पैसे की रिकवरी कर सकते हैं। तो पहले दोस्तों जानना ये ज़रूरी है कि आप इनकम टैक्स के स्लैब में आते हैं कि नहीं आते हैं, अगर आते हैं तो किस स्लैब में आते हैं और उसके बाद से उसमें कितनी कटौती होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन दो इम्पॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में।
दोस्तों, अगर चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की, जो कि जब सेवन्थ पे कमीशन का गठन हुआ था उस टाइम पे जो है कुछ नियम बनाए गए थे, जो डीए के ऊपर रूल बनाया जाता है। जब भी कोई नया वेतन आयोग गठन होता है उस टाइम पे ये डिक्लेयर किया जाता है कि डीए में किस तरीके से बढ़ोतरी होगी और अगले दस साल का पूरा का पूरा रोड मैप रखा जाता है। और उसके बाद से क्योंकि अगला पे कमीशन जो है दस साल बाद आना है, तो इसका मतलब इन बिटवीन अगर महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि कह नहीं सकते कि अगर तो ये मान के चला जाता है कि ये जो चल रहा है इसी कांस्टेंट चलता रहेगा और दस साल बाद फिर एक और नया वेतन आयोग आएगा। लेकिन इन केस अगर बीच में अगर बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ जाती है तो उसके लिए भी प्रावधान होता है कि उस केस में क्या करें अगर बीच में महंगाई बढ़ जाए तो क्या दोबारा बीच में पाँच साल में वेतन आयोग गठन कर दें या कुछ और। तो उसी के लिए दोस्तों सेवन्थ पे कमीशन में ये कहा गया था कि जैसी डीए जो है पचास परसेंट होता है तो उस केस में क्योंकि डीए पचास परसेंट का मतलब है कि दस साल से पहले ही जो है ज़ीरो से फिफ्टी तक पहुंच चुका है, तो उस केस में दोस्तों जो उस समय डिसाइड किया गया था वो यही डिसाइड किया गया था कि फिफ्टी परसेंट पहुँचते ही जो है डीए को बेसिक में मर्ज कर दिया जाएगा और फिर डीए की जो है जो साइकिल है, जो काउंटर है, वो दोबारा जो है स्टार्ट हो जाएगा। ये दोस्तों बात की थी सेवन्थ पे कमीशन में। अब वो टाइम आ चुका है, अभी हमारा 2026 नहीं आया जबकि आठवां वेतन आयोग लागू होना था, उसके पहले ही जो है ये पचास के पास आ चुका है। और सीधे सीधे दोस्तों जो हम बात कर रहे हैं कि Pay Level एक से लेकर Pay Level अट्ठारह तक सबका जो है सैलरी बढ़ रही है, अलाउंस बढ़ रहे हैं। सीधे सीधे दोस्तों जो है अगर हम एच आर ए की बात करें तो तीस परसेंट एच आर ए हो गया। ये सिर्फ और सिर्फ सरकार को जो है फॉर्मली इसको जो है घोषणा करने की बात है और फिफ्टी परसेंट होते ही जो है फिफ्टी परसेंट मर्ज करते हैं कि नहीं करते हैं, पच्चीस परसेंट मर्ज करते हैं, वो एक क्वेश्चन है जो कि गवर्नमेंट ने इसका ऊपर डिसाइड करना है। लेकिन दोस्तों जो बाकी जो अलाउंसेज हैं वो ऑटोमेटिकली फिफ्टी परसेंट से रिलेटेड है। जैसे कि आपका जो है इनहेंस्ड फैमिली पेंशन है, जैसे ही आप एटी ईयर्स क्रॉस करते हैं आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा मिलना शुरू हो जाता है, वो कुछ इस तरह का ही है। दोस्तों सीधे सीधे जो है जो आपको एच आर ए मिलता है उसमें अगर हम बात करें तो पच्चीस परसेंट पे सत्ताईस और पचास परसेंट पे सीधे तीस परसेंट हो जाता है। उसी तरीके से दोस्तों इसमें चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस आपका जो है उसमें वो आपका हो जाएगा अट्ठाईस सौ बारह पर मंथ होने वाला है। उसके बाद अगर हम बात करें जो दिव्यांग चाइल्ड है उनको जो मिलने वाला जो अलाउंस होता है, और ये सब हम बात करें दोस्तों डीए के पचास परसेंट के ऊपर, ये पे बैंड एक से लेकर अठारह जितने लोगों को ये अलाउंसेज मिलता है उन सब में बढ़ोतरी होने जा रही है।
जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस जो दिव्यांग बच्चों को मिलता है, वो अब फाइव सिक्स टू फाइव हो जाएगा, जो पहले जो है पैंतालीस सौ रुपये था। हम बात करें नेक्स्ट अपडेट की दोस्तों तो उसमें बहुत सारे अलाउंस है जो कि केंद्रीय कर्मचारियों को, तभी हम बात कर रहे हैं कि ये अलाउंस जो है सबसे रिलेटेड है। केंद्रीय कर्मचारी, pensioners और इसमें रेलवे के एम्प्लॉयज़ हो गए, इसमें डिफेंस के जो पर्सनल हैं उनके लिए हो गया। अब देखिए हॉस्टल सब्सिडी जो है वो सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो था, वो सीधे आपको एट फोर थ्री सेवन। तो कहने का मतलब है कि फिफ्टी परसेंट पर बहुत सारी चीज़ें लिंक्ड है, ऑटोमेटिकली ये अपडेट हो जाएंगे। Special allowance for child care ये तीन हज़ार पर मंथ मिलता था और ये जो है three seven five zero per month हो जाएगा। इन सब में जैसे ही डी ए पचास परसेंट होता है, इसमें ऑटोमेटिकली जो है अपडेट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ट्रांसफ़र जो टी ए मिलता है और वो पचास परसेंट पे होता है तो उसमें भी आपको काफ़ी बढ़ोतरी होने वाली है। और अगर बात करें कि उसमें जो टी ए मिलता है वो आपको पर किलोमीटर मिलता है, तो अगर हम बात करें तो इसमें T A on transfer computation D A raises by fifty percent, तो अब पचास पर किलोमीटर हो जाएगा। अगर छः से ग्यारह किलोमीटर जाते हैं तो जो छोटे डिस्टेंस है उसमें जो है रेट ज़्यादा है, जब ज़्यादा डिस्टेंस हो जाता तो पंद्रह किलोमीटर। बट कहने का मतलब है कि जो टी ए डी ए जो भी मिल रहा है आपको वो सब में जो है राइज़ होने जा रहा है। माइलेज अलाउंस में भी राइज़ हो रहा है। तो इसके लिए जो है लगभग एक से लेकर दस तक ऐसे कंपोनेंट हैं, अलाउंसेज हैं, जिसका बेनिफिट आपको मिलने जा रहा है। तो दोस्तों ये जो है फॉर्मली सिर्फ गवर्नमेंट ने इसको जो है अनाउंस करना है, रूल के खिलाफ कोई भी नहीं जाएगा। तो रूल जो यही है कि फिफ्टी परसेंट पे क्या होना चाहिए और ये पहले ही जो है डिसाइड किया हुआ है। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, जहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं जो पेंशन में बहुत सारी चीज़ें हैं जो सभी पेंशनर्स को नहीं पता और उनके पेंशन में कटौती हो रही है विदाउट उनके नॉलेज के। और हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों इनकम टैक्स के जो कटौती हो रही है। और इनकम टैक्स में दोस्तों सबसे पहली बात है गलत कटौती नहीं होती है। जो आपका पे स्केल है, अगर आप तीन लाख तक हैं जो भी पेंशनर्स हैं उनको कोई भी इनकम टैक्स नहीं देना। तीन लाख से छः लाख तक अगर आपका रेंज आता है तो पहले तीन लाख तो आप भूल जाओ, दूसरे तीन लाख से छः लाख में पाँच परसेंट देना है, यानी कि अगर आपकी छः लाख तक है तो आपका ईयरली फिफ्टीन थाउजेंड है। वो भी किसी महीने आपको एक हज़ार बीस या जो भी करके पूरा अलग अलग मंथ में आपको पूरा पंद्रह हज़ार काटेंगे। छः से नौ अगर आपका जाता है तो आपका दस परसेंट होता है, तो वहाँ पे जो आपको जो है तीस हज़ार, तो टोटल अगर नौ लाख तक होता है तो आपका टोटल पैंतालीस हज़ार रुपये।
तो जो आपकी बाय डिफ़ॉल्ट इनकम टैक्स की कटौती होती रहती है, बाय डिफ़ॉल्ट जैसी आपका पेंशन बढ़ती है उस हिसाब से डिवाइड कर दिया जाता है कि किसी एक महीने में आपको जो है ज़्यादा पेंशन, ज़्यादा आपका इनकम टैक्स ना कटे और आपकी पेंशन हर महीने बराबर आती रहे। ऐसा नहीं करते कि दोस्तों मार्च में जाके आपका अगर पैंतीस हज़ार रहा तो मार्च की आपकी पेंशन ही नहीं आएगी, ऐसा नहीं होता है, हर महीने होता है। अब दिक्कत वहाँ पे आ रही है दोस्तों जो लोग स्पर्श से माइग्रेटेड हैं और अभी जिनका स्पर्श में माइग्रेशन चल रहा है, और प्रॉब्लम ये है कि अब जनवरी, फरवरी, मार्च ये तीन महीने ही हैं। अगर वहाँ से डेटा जो इंपोर्ट हुआ है या जो माइग्रेट हुआ है उसमें अगर प्रॉपरली जो डेटा माइग्रेट नहीं हुआ, और यहाँ पे हम बात करें पैन कार्ड की, अगर आपका पैन कार्ड प्रॉपरली अपडेट नहीं हुआ, गलत हुआ, पैन कार्ड की डेटा जो है ब्लैंक है, तो ये जो हम दस परसेंट की बात करें उसके ऊपर डबल चार्ज पड़ जाएगा और वो जो है आपको जो है आपको बिना कहे आपका जो है पेंशन में कटौती होती रहेगी। और इसके बाद से अगर आपको नहीं पता चलता है तो वो फिर आपका पैसा वापस भी नहीं आएगा, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा कटौती होती है तो आपको फिर से जो है रिफ़ंड डालना पड़ता है। जब आप इनकम टैक्स फिल कर रहे हैं तो आपको रिफ़ंड के लिए फिल करना पड़ता है। तो दोस्तों दो चीज़ें सावधानी ये रखनी, पहली बात तो ये है कि आप मेक श्योर करें कि आपका इनकम टैक्स जो पैन कार्ड है वो अपडेटेड हो। ये दो तीन महीने इसी में सारा कुछ कटना है, अगर पहले नहीं कटा तो, या जिनका कम था उनका जो है तो अल्टीमेटली क्या है कि अभी जो है आपका हज़ार हज़ार कट रहा है, अभी बीस परसेंट कटना शुरू हो जाएगा क्योंकि आपका पैन कार्ड अपडेटेड नहीं है। दोस्तों ये थे आज के दो इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए और pensioners के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.